नमस्कार, मैं माधवी सिंह मातृ रसोई में आपका स्वागत है। आज मैं विटामिन सी से भरपूर आंवले की बहुत ही टेस्टी चटनी बनाना बताऊंगी। आंवले की चटनी बनाने के लिए मैंने ये नौ दस आंवले के को इस तरह से काट लिया है। ये आंवले हैं और इस तरह से मैंने इसे कच्चे ही आंवले काट लिया है। अब हम क्या करेंगे, एक पैन चढ़ाएंगे गैस पे। अब इसमें हम दो चम्मच ऑयल डाल देंगे। अब इसमें हम ये थोड़ा सा डाल देंगे मेथी दाना और ये आधा चम्मच जीरा। अब इसमें ये मैं डाल दूंगी लहसुन, पाँच छह कलियां लहसुन की और दो इंच अदरक का टुकड़ा। ऐसे ऐसे ही मतलब अदरक को बड़ा बड़ा काट के डाल देंगे क्योंकि बाद में हमें इसे ग्राइंड करना है। अब इसमें मैं डाल दूंगी सात आठ हरी मिर्ची को ऐसे दो दो टुकड़े करके, और इसमें डाल देंगे ये जो आंवला मैंने काट के रखा था वो डाल देंगे और इसे भून लेंगे। थोड़ा सा ऑयल हम इसमें और डाल देंगे। अब इसे ऐसे चलाते हुए थोड़ा सा मतलब पक जाए ये, तब तक हमें भूनना है। गैस को बंद कर देंगे अब, और थोड़ा सा ठंडा हो जाएगा तब इसे हम पीस लेंगे। इसमें मैं एक चम्मच खड़ा धनिया भी डाल दूंगी, मैं भूल गई थी डालना तो अब डाल दूंगी। तो इसे थोड़ा इसी के साथ ऐसे रोस्ट कर लेंगे। अब हमने आंवले को एक जार में डाल दिया। आप इसे कूट भी सकते हैं, वो जो खलबट्टा रहता है उस पे आप कूट भी सकते हैं और या फिर मिक्सी में भी आप ग्राइंड कर सकते हैं। अब हम ढक्कन लगा के इसे ग्राइंड कर लेंगे। अब ये इस तरह से हमने ग्राइंड कर लिया है। अब क्या करेंगे, गैस पे उसी पैन को फिर से चढ़ा देंगे और उसमें ऑयल डाल देंगे। हमने ऑयल डाल दिया है। अब ऑयल गर्म होगा फिर हम डालेंगे सामान। और आंवला वैसे भी बहुत ही विटामिन सी से भरपूर रहता है और हमारे शरीर के लिए बहुत ही फायदेमंद रहता है। आयुर्वेद में तो इसका बहुत महत्व है और अब बाल के लिए भी बहुत अच्छा रहता है। और जैसे हमने ये इसको काट के जो ये गुठलियां बची ना, ये इसे हम क्या करेंगे कि जब मेहंदी के लिए बालों में मेहंदी लगाने के लिए हम पानी उबालते हैं, गर्म करते हैं, तो उसमें ये डाल दीजिए आप, तो इसका पूरा रस उसमें चला जाएगा और फिर उसे मेहंदी घोल लेते हैं। अब इसमें हम क्या करेंगे, हमने ये दो चम्मच ऑयल डाला है। अब इसमें हम हींग डाल देंगे और ये जीरा डाल देंगे और ये चने की दाल, और ये डाल देंगे हम थोड़ा सा सूखी लाल मिर्च। अब इसमें डाल देंगे हल्दी और कढ़ी पत्ता और ये लहसुन, तीन चार लहसुन हम की कलियां डाल देंगे इसमें।
आप इसे लहसुन को थोड़ा पतली पतली भी काट सकते हैं। अब इसमें हम डाल देंगे ये जो हमने पीस के रखा था आंवला, वो डाल देंगे और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। ये चटनी जल्दी नहीं खराब होती है, ये आप दो तीन महीने तक खा सकते हैं। और आंवला खाना भी चाहिए, अभी सीजन चल रहा है, वैसे तो साल भर खाना चाहिए थोड़ा थोड़ा आंवला। एक आंवला डेली हमें किसी भी रूप में खाना चाहिए, चटनी बना के या लौंजी बना के या अचार कुछ में भी, या ऐसी आंवले को उबाल के और हम खाने के साथ काला नमक लगा लगा के और खाइए खाने के साथ, वो भी बहुत टेस्टी लगता है। अब इसमें हम डाल देंगे नमक, इसमें हम एक चम्मच और थोड़ा सा और डाल देंगे नमक। और फिर यदि कम लगे आप चख लीजिए, कम लगे तो थोड़ा सा और डाल सकते हैं। जब भी इसे ठंडा करके और कांच की बोतल में डाल के और फ्रिज में रख दीजिए। बाहर भी वैसे इतनी जल्दी नहीं खराब होगा, क्योंकि अभी तो ठंड भी पड़ रही है और दूसरी बात इसमें पानी तो बिल्कुल डला नहीं है, तो ये जल्दी नहीं खराब होता। अब ये चटनी भुन गई है, गैस को बंद कर देंगे और इसे अभी हम बाउल में पलट लेंगे। अब ये आंवले की चटनी बनके तैयार है, इसे आप स्टोर करके रख सकते हैं, जल्दी खराब नहीं होती है। और मेरे वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर कीजिए। Thank you.